दुनिया पार्ट दे जो मुसल्मान पाई चारे दे वेच फ्रांस दे इसलाम विरोधी रवये नो लेके बहुत ही जबरदस जड़ा गम और गुसे दी जड़ी लेर है है सो इस उपर आपां भी एक सेग्मन कीता सी एक प्रोग्राम कीता सी सो जिस तरह के इस विच पार्टी मुसल्माना दी जड़ी हिंदू तवी हत्थूं मंध हाली ते वी जड़ा स्वाल है ओचुक्या गया है इस ते सानूं साड़ी व्यूर्ज वलूं काफी सारीयां लिखत आए याने सो इस बारे आप आमीचार सर्चा करन जा रहे हैं सो असी चामांगी के तुसी साना ने से तरह ही बने रहा ना देखन सुनने तो ड़ा साब दा बहुत बहुत शुक्रिया जी राड़ साब की करना चाहोगे और देखो सब तो पहला था बेशक होन साड़े साउथ है शिया देखितेच सेलिबरेशन जोवर हो चुक्किया ने जै पिछले दिन बड़े मुबारक सी जैना नो इद मिलद उन नभी केंदेने क्योंकि ए नभी मुहम्मद साब दा जड़ा पैदाश दा देने और ए बारमा दिन हुंदे रब्यूल अवल जड़ा महीने इस हिज जरी सम्मद देविच जै और बेशक एस देविच दूसरी हैं जवें इदुल फितर और इदुल जोहा वांग सेलिबरेशन नहीं हुंदी हैं लेकिन विशिज हुंदी हैं और देने मुबारक जदों के पांच सो सतर इस्वी देविच मुहम्मद साब इस दुनिया दे उते आए और उना ने अपना जित्थे इंसानियत दा अमन दा और एक रब दी होंद दा मैसेज दता है उत्थे इस सारे पीरियड दे विच जदों होन ये साले देन मनाया गया इद मिलो दोन नभी असी मुबारक बाद भी दन दे हैं अपने सारे मुस्लमान पहना पर इस वेले एक उही इसलामोफोबिया जेस दी बेशक जेसी इवन क्रुसेड्स दे जमाने तो जहां मुड ले देना तो ये देखिए एक तकरार ता रहा है वकरी के सम्दाओ एक हिस्टारिकल पार्ट है जिड़ा उस सारे क्राइसिस दे लेकन जिस अंदाज दे विच नाइन इलेवन तो बाद खासता औरते एक इसलामोफोबिया और उसनों क्लैश अफ सिविलाइजेशन देना जोड के हंटिंटन अदी लिखत नों क्लैश अफ सिविलाइजेशन नों भी अदार बनाया गया है और हौली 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 कमें उस हद तक पहुंच गही है के यारप जिड़ा नों डिमाक्रिसी और फ्रीडम आफ एक्सप्रेशन और उस सारे दा बाप समझ दे और फ्रेंच प्रेजिडेंट मैकरॉन ने जिस किसम दा रविया अख्तियार किता हुए है पहला उना दी जड़ी मैगजिन वालों इस किसम दा दिला नों दुखी करन वाड़ा जड़ा और उस तो बाद उदी जस्टिफिकेशन उनों फिर दुबारा चाप पड़ा जनूं कहां देने के बल्दी ते तेल पोना और इस दा नतीज़ा समने है इस तेले सारा इसलामिक वर्ल्ड राउंड दा ग्लोब जदो आसी देख दें थां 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 ते प्रोटेस्ट हो रहे ने टाकेच लखा लोक कठे होए बंगला देश और इवन पारद विजद थे हालां के हिंदू तविया ने एक खाफ भी प्यादा किता हुआ है एक्स्ट्रा माल जाके पारद दी फारण मिनिस्ट्री ने जड़ा फ्रांस दे प्रेजिडेंट दी हमायद कीती और उस सारे न नाइंटिन प्रिकॉशन दूजियां चाल दे याने मुंबाई दे विच कश्मीर वादी दे विच जड़े ने लखा मुस्लमान सड़कां थे ने और इस आरे च दर्शक देख भी सकते ने के बाई वड़े वड़े जड़े ने हतां दे विच अंडे फड़े हुए ने और पार दे विच वी बहुत वर्ड़े पाकस्तान दे वी तो आफकोर्स बहुत सारी यां था हुआते हैं पर पार दे विच वी जिस स्पिरिट दे नाल लोक बार निकले ने एक अल दस दी है कि पाई जदो जज़बात मख़बी जजबात और खासत ओरते हर एक दे अंदर हों दे हैं तो जहार है इसलाम ता जह एक रब्दी हस्ती है और जड़ा कलमा है ला इलाए लिल्ला मुहम्मद रसूल अल्ला है और बेशकु रसूल ने अल्ला दा एक अपना रुत्बह हो दा कोई शरीक नहीं है लेकन तुसी अपने नभी बारे जह इस किसम दा कुछ देखो सुनों तो जहार है कि यह ना काबले बर्दास्ते और इस दा इजहार दुनिया पार्दे विच जड़ा इसलामिक वर्ड वर लोग किता जा रहे और इस बारे इमरान खाम जड़ा ने यू एन दी अपनी स्पीच भी पिछले साल इस शिशू नो उठाया सी उना दी काफी ड इसलाम जड़ा रिलीजन आफ पीस है जो तुसी असलाम आलेकम भी कहन दे हो तिजार है कि भी ए अमन दी गाले और बेशक हर मजब दे विच कुछ कंडिशन्स कुछ लोग इस किसम दे उनों डिफरेंट एक्स्टीम तेल जाके जड़ा ने वो एड़ोकेट कर देने वो हर मजब चने लेकन कुल मड़ा के जड़ा है इस सारे दे उत्ते उना दी काफी बैलेंस्ट स्टीमेंट है और क्योंके असी इस दे उत्ते गालवी कीती सी एक सेग्मेंट और पैंजी अमन जोतकार उना दी एक लिखतवी एस नों लेके सी जड़िच उना ने एक एसी के पाई बहुत चंगी काल है कि सारा इसलामिक वर्ल्ड कट है इस मुदे ते फ्रांस ते इशू ते पर उनने इस वाल भी चुके ऐसे के पारदे विज़ते इसलाम, कुरान शरीफ और मुस्लमाना दे खलाफ एक सिस्टेमेटिक टांगनार नफरत फैलाई जा रही है और क्यमें काट दी मुवमेंट दुनिया पारच इसलामिक लोका ने खड़ी किती है इससे लाइन दे इंडिया दे विच्वी एना दे प्रोडक्स दा बाइकाट करो और दसो के पाई तुसी क्योंके दोसो मिलियन कोई छोटी अबादी नहीं है और इस दे उते आवाज क्यों नहीं च इखनवाड़े हैंच साड़े एडमाइरर ने अफकोर्स दूसरे लोग भी ने जड़े जनादी ब्रेड बटर इंडियन सिस्टम चो निकल दिया हो भी आ जानदा ने पर जदों साड़े विवर्स ऐसी क्या सी भी सानू दस्या जाए कि पाई या एक बीबी ने सवाल साब उना ने जवाब दते है के डॉक्टर अमर्जित सिंग साहिब और नीलम कोर साहिबा सथ्री अकाल जी Sister Aman Jodkar has raised a valid question about the indifference of Muslim Ummah over the India's brutality on Kashmiris especially the insensitivity shown by so-called leading nations of the Muslim Ummah, Saudi Arabia, UAE and Bahrain bestowing their highest honors on Modi, the murder of thousands of Muslims in India and Kashmir and befriending another murderer of Muslims Nathan Yaho उनाने किया कि ये तिनो मुलक जड़े इस्लाम कुमा दे लीडर ने उनाने मुदी नो भी civilly and highest award दते है और इस्रील दे ने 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 ले आन दे और are they sold numb to the plight of their fellow Muslims on their narrow personal interest namely keeping hold on power to enjoy the perks of the power is more important to them than standing up to oppressors of fellow Muslims beat Kashmiris, Rohangiyah, Indian Muslims, Palestinians or any other oppressed people. उनाने किया कि ये जड़े सारे ही ने उनाने इस्लामिक मुलक दा जिकर किता खासता ओरते Saudi Arabia, UAE and Bahrain कि ए अपनी पावर नो चंबडे रहना है चोंदे ने और इसले इना दे विच्च एहमत ही नहीं है कि जड़े मुस्लमाना दे उत्ते जलम करने वारे ने पावे हो किश्मीरी मुस्लमान हों, रोहिंगी हों, जा इंडियन मुस्लम हों, जा फरस्तिनियन हों, उना दे या अखा जखा पाक है, उना दे लहीं गाल नहीं कर सकते It seems aforementioned royal families have made a deal with more than one devil to hold on to their worldly luxuries at the cost of sacrificing interests of suppressed Muslims world over. My message to MBS and others is, look back on your region's recent history, there was a royal family of Iran with imperious attitude, they felt secured because the satan, Shatan himself USA guaranteed their support to maintain their grip on power and what happened to that Shah of Iran, even Americans refused him entry of their country because out of power he was of no use to them and he was duly discarded. So इना ने, सुहेल यूसफ साव ने, इना अरब हुकमराना ने कहा है कि पाई अपना भी हशर याद रखो कि शाफ इरान जिनुन इनुन इन्हीं पैटरनाईज कीता सी, अमरिका ने, पर जदों गुदा तखता उल्टे है, बाद ये इना ने मुह नहीं लाया है, क्योंकि इना नुन भी अपने हिद्ध पे आ रहे ने, और उनों उना ने डंप कीता है, जाफ इना ने, जाफ आफ ये जाफ ये अर्बाइज पैलवी, तो आनु रजाशा पैलवी दा हशर याद नहीं है, फिर इमें दाई तु इंतजार करो, वही तु अड़ना रोंड जा रहे है, उनना ने कहाए, जाफ आफ आफ ये अर्बाइज आफ ये ने, आफ ये रजा जो साहिबा, फर रेजिंग इस अनईजी क्वेस्चन, पाकस्तान, खालस्तान, एंड कश्मीर, जंदाबाद, जो बहुत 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 शुक्रिया, सुहेल यूसफ जी, और इदे ची रियाज अली जी ने ए लिख है, के मुसल्मान लोकां दा इमान, कमजोर ते दुनिया जादी महबत, मुसल्म मुलकानों अपनी तजारत दा डर, अल्ला करीम, मुसल्मान लोकानों हिदायत देवे, आमीन, उनना ने किया के पाईए, असीवी कमजोर हुए हैं, मान वजों ते साड़े मुलक ने, उनना दे विच वपार, तजारत दा फिकर है, और अल्ला साड़ ते रह्म करे और सानू हमत दे, और इससे तरह मुहमद अजाजी ने लिखे, रच शब तेंक यू वरी मुच पर यूर काई रिमार्क्स, रिगार्डिंग अफर अवर प्रॉफिट, हूम वी लव और रिस्पेक्ट, अबाव अवर फैमिली, इससे प्रैक्तिकली पार्ट अ अबाव बलीवस, वेर अजू मैं अच्छ वाई मुसलिम्स दिदेंट रिक टु इंडिया, दिफरेंस इंडिया दिए अटाक अवर प्रॉफिट, पीस भी अपन हम जमें रिस्पेक्ट अर क्या जानते, जै अटाक्ट इंडिविज इन टेर प्रॉपर्ट अंडिया अटिय अचि की अरबिया। अधर गल्फ स्टेट्स वोड़ाव शोनिट इंगर, लट अलों पकिस्तान, वी विल टॉलरेट अनीटिया, बिस्पेक्ट इंडिया जजडे है। बेशक इसनों एक दलील दे तो ओरते देखिया जा सकते है पर मैं समय देए भी जो कुछ पारत दे विच ये तुसी उना टेक्स्ट बुक्स तो लेके उना सारे हैं दा देखो ते बहुत कुछ ऐसा है जे डा कुराने मजीद नभी मुहम्मद साहिब और जो लोकान अलवा पर रहा होदी हैं खबरा और मसीद दा देखो मैं समय देए भी जवे साड़े लई गुरू साहबान मेसेंजर ने परगंबर ने लेकन अल्टीमेटली जे हुन गुर्दवारे दे उत्ते हमला हुन दे ते साड़े लई हैं जवे कोई गुरू नानक साब बारे कुछ कहन दाया कुछ लिख दाया है जहां कोई गुरू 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 साब दी बेहरमती कर दाया है जो मैं समय देए भी एक्वेट नहीं करना चाहिए हाला हर चीज दी अपनी एक मुकाम है पर मेरा ख्याल है कि पहें जी अमन जोतकौर और नवी जदों इस सवाल पुछ है उन नहीं अपने मुस्लमान पैना प्रामादी जड़ी ए फिकर भी करो नहीं ता और कश्मीरियां दा भी उन्हाने जिकर कीता है सी नहीं ता जो खुछ ही थे चल रहे है ए इना दी हों देना हिंदू तवियाने रैंड नहीं देनी देनी ए उना दा कहना सी और इसे तरह न्यू दॉक्मेट वाड़ है नहीं किया है ओईसी इस लेड बाई कॉवर्ड वेस्टन पपट्स हूँ है बिजनस इंटरेस्ट इंडिया एंडिया एल्सवेर क्यो आईसी दी डिडिशिप कॉवर्ड से कोड है जिना दे बिजनस इंटरेस्ट ने पारत चो और दूसरे पास से बि सारे ही ओने जना ने वेस्ट नू चैलेंज कीता है और ये निवेस्ट डॉक्मेंटरिस केंदेने भी इना नू एक क्योंके पैसे दे पुतर और तजार दे विच कर इना नू पता है कि जे वेस्ट दे सामने खलोते है ता फिर इना वांग जना दे ना लेने की हशर होएगा दा वेस्टन डीडर्शिप कीपस ऑन हुमिलेटिंग दा मुसलिम्स फर पुलिटिकल गेंज दियर आर थर्टी थाउजन स्कल्स अफ अलजीरियन मुसलिम लीडर्स पाइल डप इने मुजियम इन पैरिस ए नवी जानकारिया उनने क्या भी हुमिलेट कर देने भी ती हजार खूपड़ियां अजड़ियां ने ओ अलजीरियन मुसलिम जीगों के फरेंच कॉलनी उनना ने पैरिस दे विच रखिया हुई हैं और मैं अखीरली लिखत क्योंके असी बहुत वार अपड़ें लिखतानों बहुता वक्त नहीं देंदे जुबेर आमत उनना ने कहा सरदार जी जड़ों लीडर खोते हों ते अवां दी अवाज दी वी कोई आहमयत नहीं हूंदी क्योंके लीडर कंट्री नो रिपेजट कर रहे हूं देने ओ पूरे मुल्क दी अवाज हूंदेने इमरान खान ते तायब अर्दोगन तो इलावा कोई भी खुल के गाल नहीं कर दा ह उनने क्योंके पंजाबी जबानी है मैं उन्टिक्रेट करना दी लोड नहीं है ओ आई सी नों ही देख लो दुनिया दे सारे मुलकां दी ए जमात है ए टीम जिदे चेरमें साथी अरेबिया जदों दुनिया विच कोई भी हो जाए मुस्लम मारे जान इंडिया विच बर्मा व कि ते पर ओई सी दे चेरमें साथी अरेबिया दी मिजाल मिसाल है कि कुछ भी बोले जदों लीडर ही चुप रहगा या दुश्मन दी साइड दी गाल करेगा ते फिर बाकी मुलकां दी आवाज दी भी कोई खास ऐमियत नहीं रहन दी सब अर्प मुलक अगे थोड़ी जी लंबी ये लिखत मैं इते ही इसनों खत्म कर दें और असी अपने सारे व्यूर्स दा शुक्रिया दा कर दें कि ओ सानू लिख देने और असी ये भी कमांगे अभी सानू अपनियां दौामां विच रखो और रब रहमत करे अल्टीमेटली चैलेंजिज ने जैं फेत लई इ और ये इसाड़ा फर्ज है क्योंकि साड़ी तेहीं फर्ज हुन देज़े और और ऑखे वक्त आन देने कमांगे निकल जान देने पर साड़ा रब दे उते विश्वास और सच हक इनसाफ दे एक पंदी होन दा, मुसाफर होन दा, जड़ा साधी चान है ओ, रब सारे हन दे सिर्ते हाथ रखे और आसी सच हक इनसाफ दे रस्ते दे तर दे रहे तरसा थोड़ा बहुत पर शुक्रिया साथ लेने ब्रेक प्योर से तुसे किते नहीं जाना मिल दे आफ्टर इस शार्ट प्रेक